Hello everyone and uh, welcome back to the summary of day one carnivore diet challenge for 30 days. तो सुबह की शुरुआत मैंने करी थी एक ग्लास गुनगुने पानी से, उसमें थोड़ा नमक डाला क्योंकि इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं जब आप लो कार्ब डाइट फॉलो कर रहे हैं या कोई भी एलिमिनेशन डाइट आप फॉलो कर रहे हैं। तो एक ग्लास पानी और एक चुटकी नमक उसमें डाला था, एक चुटकी या डेढ़ चुटकी। फिर उसके बाद सच बहुत ज़्यादा प्यास नहीं लग रही थी और यूरिन के कलर से मैं ये चेक करता हूँ कि हाँ बॉडी में पानी की कमी है कि नहीं। ज़्यादा पानी भी नहीं पीना चाहिए क्योंकि बॉडी से मतलब फिर एक्स्ट्रा यूरिन जो आप पास आउट करते हो उसमें इलेक्ट्रोलाइट्स और मिनरल्स फ्लश आउट हो जाते हैं। तो ये रहा सुबह का। और दस बजे के करीब मैं जब सेशन करवा के पर्सनल ट्रेनिंग्स के वापस आ गया, फिर <clears throat> हाँ कल योगा नहीं किया मैंने, तो उसके बाद मैंने एग्स बॉईल करने को रख दिए थे दस अंडे, और ये सोचा था कि अभी थोड़ी देर में नहा धो के खा लूँगा। फिर क्योंकि मैं इस तरह से शिफ्ट करना चाहता था अपना ईटिंग पैटर्न की वर्कआउट करने से पहले या वर्कआउट करने के बाद करीब एक या दो बजे तक खा लूँ सारे मील्स, और उसके बाद फास्टिंग करूँ बीस से बाईस घंटे या चौबीस घंटे या तेईस घंटे जितने भी। तो ये मेरा मतलब प्लान था, बट फ्रेंड का कॉल आ गया, उसके साथ मैं चला गया बाहर और अंडे उबले के उबले रह गए, ठंडे हो गए। वापस आया, अच्छी खासी सनलाइट ली और करीब दो घंटे धूप में बैठे, बहुत मज़ा आया। फिर वापस आए, फिर वापसी में मैं आधा केजी चिकन भी लेके आया था और ठीक है, फिर वो अंडे उबाले थे, उनको दोबारा गर्म किया, अंडे खाए, फिर चिकन बनाया और बहुत उसमें कोई भी सीड ऑयल या कोई भी तेल नहीं यूज़ किया था। हाँ, लास्ट में दो चम्मच घी डाला था भर के, क्योंकि फैट बहुत ज़रूरी है carnivore diet जब आप फॉलो करेंगे। फैट को इग्नोर नहीं कर सकते आप, लीन मीट पे सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो जाएगा क्योंकि ये बार बार सेशिएटिंग वाली फीलिंग नहीं आएगी आपको, तो फैट ज़रूर इंक्लूड करिए। और फिर हाँ, ये फिनिश हो गया था। फिर शाम में बारिश होने लगी थी, तो यहाँ पे मेरा पाँच बजे के करीब, चार से पाँच बजे के बीच में दोनों दस अंडे और आधा के जी चिकन मैंने खा लिया था बना के, ठीक है। और हाँ, फिर रात में भाई नौ बजे के करीब मैं खाना नहीं चाह रहा था, बट फ्रेंड ने फ़िश वो किया था रोस्ट, तो रोस्टेड फ़िश खाई मैंने करीब तीन सौ साढ़े तीन सौ ग्राम। और बस उसके बाद ग्यारह बजे के करीब एक गिलास पानी फिर पिया था नमक डाल के। तो ये था मेरा कल का पूरा दिन का ईटिंग पैटर्न। और इसमें तीन, साढ़े तीन, चार ग्लास मैक्सिमम पानी पिया होगा नमक डाल के। और इतना जो खाया मैंने वो आपको बता दिया। मैं खाने हालांकि चार से पाँच बजे के भी बाद उसके बाद खाने वाला नहीं था, लेकिन फ़िश आ गई तो इंसिस्ट किया उसने तो मैं मना नहीं कर पाया। और ऐसा सच बाकी मूड स्विंग्स वगैरह ऐसा कुछ नहीं था। हाँ, एक दो बार हंगर वाली जो फीलिंग आती है वो आई, बट आप पाँच दस मिनट रुकेंगे, दस पंद्रह मिनट, तो वो वापस से चली जाती है। क्योंकि बारह बजे के टाइम मैंने सोचा था तो शायद इस वजह से आई हो फीलिंग वैसी कि, बट खाया नहीं उस टाइम तो वो चली गई। फिर चार पाँच बजे के करीब जब खाया तो नॉर्मल था सब। और हाँ, बावल मूवमेंट्स कोई कल मैंने पूप नहीं करी। और यस, और एज सच कुछ ब्लोटिंग या हैवीनेस इतना खाने के बाद भी मुझे बिल्कुल नहीं फील हुई। और आज सुबह उठा जब, आज डे टू है, इसका भी व्लॉग बनाऊंगा। तो फिर बहुत मतलब ज़्यादा जैसे प्लांटर फाशिया है सोल यहाँ पे इस जगह और इस जगह और ये ये एरिया में इन्फ्लेमेशन रहती है, मेरे ट्रिगर होता रहता है। तो एज सच बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं था, कह सकते हैं कि हाँ बीस परसेंट पच्चीस परसेंट का इम्प्रूवमेंट था रेगुलर से। और वो इसलिए भी हो सकता है क्योंकि हाँ मैंने इसके रिहैब एक्सरसाइजेस भी करी थी। तो बस ये था day one of carnivore diet challenge. I hope आपको मज़ा आया हो वीडियो में, और please support and yes, share this video to someone who wants to start this carnivore diet in the carnivore month. Carnivore month चल रहा है, January is called the carnivore month in the community. Yes, thank you for listening and uh, I'll meet you tomorrow again. Bye bye.